नमबर वन चानल के नमबर वन सो शाजिश में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्ला आज बात सबसे पहले इसराइल की रिपोर्ट है कि इसराइल ने युद की कई बातों को चुपाया है दुनिया से दावा किया जा रहा है कि हमाज से लड़ते हुए इसराइल के इतने ज्यादा सैनिक मर गए है कि सही आंकडे तक नहीं जारी किये जा रहे है रिपोर्ट तो ऐसी भी है कि इसराइल ने जितने सैनिकों के मरने की बात मानी है उससे दस गुना ज्यादा फौजीयों की मौत वहां पुई करें हथियारों के मामले में इसराइल को दुनिया का एक बहुत ताकतवर मुल्क माना जाता है इसराइल का Aero Air Defense अतना ताकतवर है कि इसराइल दावा करता है कि अगर 2000 किलोमेटर दूर से भी कोई मिसाईल इसराइल की तरफ लाँच होती है तो मिसाईल लाँच होते ही इसराइल का Aero Air Defense सिस्टम एक्टिव हो जाता है जब तक इस्राइल अपनी एरफोर्स के माध्यम से घाजा पटी पर बंबार्डिंग करता रहा तब तक इस्राइल के सैनिकों के मारे जाने की संख्या का आकडा लगबग इस्थिर रहा लेकिन जैसे इस्राइल ने अपना ग्राउंड ओपरेशन शुरू किया इस्राइल के सैनिकों के मौतों की संख्या लगातार बढ़ती गई लेकिन अब जो समचार फिलिस्तीन के अखबार छाप रही है उससे असा लग रहा है कि इस्राइल की सेना और इस्राइल की सरकार इस्राइल के सैनिकों की मौत के आंखुनों को छोपा रही है फिलिस्तीन क्रोनिकल नाम के एक अखबार ने इसरेल के मिलिटरी सिमेट्री यानि इसरेल के सैनिक अबरस्तान यानि वो जगह जहां पर इसरेल के सैनिकों को दफन किया जाता है उस जगह के डिरेक्टर डेविड वार्नर बरूच का एक इंटरव्यू छपा है इस इंटर्व्यू में इस्रेल की मिलिटरी सिमिट्री के डिरेक्टर डेविड बॉर्नर ने कहा है कि इस्रेल के अंदर हर घंटे एक इस्रेली सैनिक का शब कब्रिस्तान में दफन होने के लिए आ रहा है इस इंटर्वियो को फिलिस्तीन के अरब देशों के अकबारों ने हाथों हाथ लिया और ये दावा किया कि इस्रेल के सैनिकों की मौत का आखड़ा आधिकारिक आखड़े से कहीं ज्यादा है जेरुसलम के पश्चिमी इलाके में माउंट हरजल कब्रिस्तान है और यहाँ पर इस्रेल की सेना में काम करने वाले सैनिकों को दफनाया जाता है मिडल एस्ट मौनिटर नाम की एक और न्यूज वेबसाइट में इस कब्रस्तान के डिरेक्टर डेविट ओरेम का बयान छपा है पिछले 48 गंटे में 50 इस्रेली सैनिकों को दफनाया गया है लेबनम के बॉर्डर पर हेजबुला से लड़ते हुए मारे गये हैं और 300 से जादा सैनिक 7 अक्टूबर और उसके बाद एक हफ़ते तक इस्रेल के अंदर हमास के आतंकवादियों से सीधे लड़ते हुए मारे गये है लेकिन फिलिस्तीन के अकवारों का दाव़ा है की ग्राउंड आपरेशन में इसरेल के सैनिकों के मारे जाने की संख्या आधिकारिक आंकुणों से कहीं जादा है अगर इसरेल के मिलिटरी सिमिटरी यानि सैनन कबरिस्टान के डरेक्टर डेविड वारेन को सही माने और इस हिसाब से अनुमान लगाएं कि हर घंटे में एक सैनिक की मौत हो रही है तो इस्रेयल के ग्राउंड ओपरिशन को लगभग 30 दिन हो चुके हैं एक दिन में 24 घंटे होते हैं यानि 30 दिन में 720 घंटे होते हैं अगर इस्रेयल के सैनिक अपरिस्तान के डिरेक्टर के मुताबिक हर घंटे में एक सैनिक की मौत हो रही है तो इसका मतलब ये है कि अब तक ग्राउंड ओपरिशन से 30 दिनों में 720 सैनिकों की मौत हो चुकी है ये सिर्फ एक अनुमान है इसकी पुष्टी नहीं की जा सकती है इतना ही नहीं हेजबुल्ला ये दावा करता है कि लेबनान के बॉर्डर पर जो जंग चल रही है उसमें हेजबुल्ला के 80 लड़ाके मारे गए है जबकि इस्रेयल के गरीब 10 सैनिक मारे गए है जबकि हेजबुल्ला को सपोर्ट करने वाले देश इरान के सरवुच नेता खामनेई भी ये बयान जारी कर चुके है इस्रेयल के ज्यादा सैनिक मारे गए है लेकिन इस्रेयल आंकडों को छुपा रहा है अब ऐसे में सवाल ये उड़ता है कि क्या वाकई में इस्रेयल की सेना अपने मारे गए है सैनिकों के आंकडों को छुपा रही है इस्रेयल की सेना प्रोपेगंडा वार में हमेशा सबसे आगे रहती है और आज भी इस्रेयल और हमास के युद में अगर देखा जाये तो हमास के पक्ष में बात करने वाले गाजा पट्टी के फिलिस्तीनी पत्रकारों के हालत बहुत ज्यादा खराब है गाजा पट्टी के अंदर लगातार होई बंबारी में अब तक करीब 45 पत्रकार मारे जा चुके हैं जो फिलिस्तीन के मुद्दे को कवर कर रहे थे अब ऐसी इस्थिती में गाजा के संचार तंत्र पर इस्रेयल का 75 ततिशत कपजा है और इस्रेयल जो चाता है वही सूचना गाजा से बाहर निकलती है क्योंकि गाजा के अंदर इस्रेयल की सेना अपनी पकड को मजबूत कर रही है और जहां तक इस्रेयल के सैनिकों के मारे जाने की संचा का सवाल है तो यहां एक और बात जाननी जरूरी है कि इसरेल के डिफेंस फोर्स खुद को एक सुपीरियर आर्मी यानी सर्वश्रेश्ट सेना की दरब तस्तुत करती है और ऐसे में वो कभी नहीं चाहेगी कि वो अपने सैनिकों की मौत के ऐसे आंकड़े पेश करे जो दुश्मनों के मुकाबले ज्यादा हूँ लेकिन यहाँ पर नोट करने वाली बात ये भी है कि इसरेल की के सैने नीती है कि वो हमेशा दुश्मन के दस गुना आदमी ज्यादा मारता है और अब तक के आंकड़ों पर गौर करें तो घासा के अंदर 15,000 से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं और करीब 7,000 लोग मलबे में दफन हैं इन में से मारे गए बच्चों की संख्या तो करीब 7,000 हो चुकी है यानि घाजा में एक बहुत बड़ा नर्संखार हो रहा है लेकिन उसके बाद भी अमेरिका के नैशनल सेक्योटी काउंसिल के प्रवक्ता जॉन केर्वी ने पत्रकारों के सामने एक प्रेंस कॉन्फरेंस में ये कहा है कि घाजा पट्टी में कोई नरसंगार नहीं हो रहा है ये पूरा बयान आपको सुनाएंगे और इसके आगे आपको ये भी बताएंगे कि कैसे जॉर्डन भी घाजा पट्टी के जख्मों पर नमक छिड़क रहा है लेकिन सबसे पहले अमेरिका के उस पाखंड के बारे में बताना जरूरी है जो बिल्कुल साफ नजर आ रहा है योकरेन और रूस के योद में जब पुतिन की मिसाईल योकरेन पर कहर बनकर तूट रही थी और करीब 1000 योकरेनी बच्चे हताहत हुए थे कब अमेरिका ने ये कहना शुरू कर दिया था कि पुतिन नरसंगार कर रहे है लेकिन घाजा पट्टी के अंदर हजारों मौथों के बाद भी अमेरिका इसे नरसंगार नहीं मान रहा है यह अमेरिका के दोहरे मापदंडों का बुक टेक्स्ट एक्जाम्पल है मालेशिया के प्रधान मंतरी अनवर इब्राहिम ने कहा है कि योकरेन की घटनाओं को नरसंगार मानना और घाजा पट्टी की मौतों को नजर अंदास करना वैश्विक पाखंड है दूसरी तरफ अगर देखा जाये तो अब तक घाजा पट्टी के अंदर 30,000 से ज़ादा लोग घाल है और घाजा पट्टी के अस्पतालों के हालत क्या है ये पूरी दुनिया को नजर आ रही है जॉर्डन ने घाजा पट्टी के गाल लोगों के लिए एजिप्ट के अंदर एक फील्ड हॉस्पिटल बनाया है किंग अब्दुल्ला के बेटे खुद इस अस्पताल के निगरानी करने के लिए गए लेकिन आपको जान कर हरानी होगी कि इस फील्ड हॉस्पिटल में मातर 40 बेड है जबकि घाजा के अंदर 30,000 से ज़्यादा लोग गायल है और इन हालातों में एक फील्ड हॉस्पिटल में मातर 46 बेड का इंतजाम लोगों के साथ एक प्रूर मजाक है ज जबकिने को उनक्द को ज Sache mortal झील में देद लोगों किम लमीजिक का लगों मातर 10 इस्राइल अपनी टेक्निकल सुपेरियरिटी की वज़े से अजह है पिछले हफ्ते इस्राइल ने हमास की ताकत को इस कदर निस्तो नाबूत किया था कि पिछले हफ्ते 72 घंटे में इस्राइल की राजधानी तेल अवीब पर एक भी मिसाईल अटेक नहीं हुआ था और जब सो मवार को तेल अवीब पर एक मिसाईल अटेक हुआ तो जहां से मिसाईल अटेक हुआ उस रॉकेट लॉंचर को भी गाजा के अंदर जाकर इस्रेल ने तबा कर दिया ये इस्रेल की ताकत है हमास की प्रवक्ता अबू उबैदा की माने तो हमास के लड़ाकों ने इस्रेल के 350 से ज्यादा बक्तरबंद गाड़ियां और टैंकों को ओड़ा दिये हैं हमास का दावा तो ये है कि इस्रेल के 150 मरकाबा टैंक उड़ा दिये गए हैं हमास तस्वीरे भी जारी कर चुका है लेकिन फिर भी हमास की पकड़ गाजा से इसलिए धीली पड़ चुकी है क्योंकि हमास के बड़े बड़े हेड़कोर्टर पर इस्रेल ने टैंक चड़ा दिये हैं इस्रेल ही नहीं अल शिफा अस्पताल में काम कर चुके डॉक्टर भी ये मानते हैं कि अल शिफा में हमास का हेड़कोर्टर हो सकता है Times of Israel अकबार ने ये दावा किया है कि France 24 नाम के एक News Channel पर एक Britain के डॉक्टर ने इंटर्व्यू दिया है इस डॉक्टर ने तीन साल तक अल शिफा अस्पताल के अंदर काम किया था घाजा के अल शिफा अस्पताल में काम करने वाले इस British डॉक्टर का दावा है कि अल शिफा अस्पताल में कई ऐसी जगहें थी जहां पर उसे जाने के लिए मना किया गया था ये कहा गया था अगर वो वहां प्रतिबंधित क्षित्र में जाएगा तो उसे गोली लग सकती है Times of Israel ने दावा किया है कि अल शिफा अस्पताल के अंदर हमास का हेटवाटर होने का दावा करने वाले विटिश डॉक्टर ने अपना नाम नहीं बताया है क्योंकि उसे डर है कि ऐसा करने पर गाजा के अंदर मौझूद उसके सहयोग्यों को हमास मार सकता है अल शिफा अस्पताल में काम करने वाले इस बिटिश डॉक्टर ने आगे कहा कि सावधान कि ये जाने की वज़े से मैं घाजा के अल शिफा अस्पताल के प्रतिबंधित शेत्रों से दूर रहा लेकिन मैंने कुछ संदिग से नजर आने वाले ऐसी लोगों को अस्पताल में हार समय अंदर और बाहर जाते देखा था जो चिकित सा कर्मी नहीं थे ये लोग अस्पताल के बेस्मेंट के अंदर जाते थे The first time our forces entered the Shifa complex, they went in with a bomb sniffing dog and they discovered a truck full of ammunition After revealing the shaft by the D9, they saw circular opening and they couldn't see all the way down at the time but further investigations and tools lowered down it revealed that this is a 10 meter deep shaft that leads to a corridor. At the end of that corridor there is a blast proof door with a shooting hole at the top of it and our forces after making sure that all defense mechanism are dismantled have opened that door that leads to another door that goes deeper into the complex The understanding that this tunnel goes under the hospital Israel Defense Force ने इस ब्रिटिश डॉप्टर के इंटर्व्यू को आधार बनाते हुए एक पर फिर कहा है कि इस इंटर्व्यू से साबित होता है कि अल्शिफा अस्पदाल का इस्तिमाल हमास के आतनक्वादियों के द्वारा हेड़ प्वार्टर की धर रखिया जा रहा था